या दोस्तों, क्या आपके पास एक ऐसा कंप्यूटर है जिस कंप्यूटर की ram कम है और उस कंप्यूटर की ram को आप बढ़ाना चाहते हैं, चाहे लैपटॉप हो चाहे कंप्यूटर हो, दोनों ही केस में ये प्रोसेस काम करने वाला है जो मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपके लैपटॉप की या आपके कंप्यूटर की ram कम है तो हम एक pen drive का प्रोसेस बताएंगे। इस pen drive के प्रोसेस से आपके कंप्यूटर की ram अच्छी खासी बढ़ जाएगी। मतलब अगर आप चार जी बी, छः जी बी जितनी भी करना चाहें बढ़ जाएगी। अगर पहले से आपके लैपटॉप की ram दो जी बी और आपने चार जी बी ऐड किया तो छः जी बी हो जाएगी। इस तरीके से आप उसकी ram को बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसकी नीड क्या है आज की डेट में? सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आजकल कई सॉफ्टवेयर ऐसे हैं मार्केट में जिन सॉफ्टवेयर जो अपने कंप्यूटर में हम चलाते हैं तो वो दो जी बी पे या चार जी बी पे नहीं चलते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट एट जी बी या उससे भी ज़्यादा की होती है। तो अगर हम उन सॉफ्टवेयर को भी अपने कंप्यूटर पर या अपने लैपटॉप पर चलाना चाहते हैं तो वो चलते ही नहीं है। तो ना चलने पर हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि इसकी ram बढ़वा लें। तो अगर ram नहीं बढ़ाना चाहते हैं तो आप सीधे pen drive को ही यूज़ कर लें एज ए ram. कैसे करेंगे ये पूरा प्रोसेस यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। आपको वीडियो को लास्ट तक देखना रहना। अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करिएगा ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले मिलते रहें।
तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि हम अपने कंप्यूटर में एक pen drive लगाएंगे। यहाँ पर मेरे पास देखिए कंप्यूटर में यहाँ पर लिखा हुआ कंप्यूटर और यहाँ पर दिखा रहा सी ड्राइव है, डी ड्राइव है, ई ड्राइव है और साथ में फिर ये एच ड्राइव। एच ड्राइव मैंने यहाँ पर pen drive लगाई हुई है। तो इस pen drive का यूज़ करूँगा मैं अभी और इस pen drive के थ्रू मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने कंप्यूटर का मीन्स ram बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हम इस पर क्लिक करते हैं कंप्यूटर पे। तो देखिए हमारे पास ये चारों ऑप्शन आ रहे हैं, एक दो तीन चार। यहाँ राइट क्लिक, ये जो हमारा रिमूवेबल डिस्क है इस पर मैं राइट क्लिक करता हूँ। जैसे राइट क्लिक करूँगा नीचे ऑप्शंस दिख रहे हैं, इस पर मुझे प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करना है। मैंने प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक किया तो यहाँ पर यह अभी दिखा रहा है प्रॉपर्टीज़ में मेरे पास three point seventy one G B almost free है और यूज्ड स्पेस थर्टी टू के बी दिखा रहा है, कोई एक छोटी सी फाइल है। तो इसके बाद हमें क्या करना है, हम जाएंगे रेडी बूस्ट पर। देखिए इसको समझना ज़रूरी है, इसलिए इसमें कई सारे ऑप्शन हैं। यहाँ पर जब आप आएंगे तो देखिए रेडी बूस्ट के अंदर तीन चीज़ें दी हुई हैं। Do not use this device, मतलब इसे यूज़ नहीं करना है। Dedicate this device to ready boost, मतलब इसको आप पूरी की पूरी डिवाइस यूज़ कर देना चाहते हैं, मतलब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपकी जो भी ये pen drive है पूरी की पूरी एज ए ram यूज़ होने लगेगी, ये ram बन जाएगी। और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास है यूज़ this device. तो यूज़ डिवाइस में ये बोल रहा है कि आपको इसने बता रखा है थ्री सेवन ज़ीरो नाइन, मतलब मेरे डिवाइस जो भी मैंने pen drive लगा रखी है उसकी जो भी कैपेसिटी खाली है उस हिसाब से ये हमें बता रहा है कि आप इतना यूज़ कर सकते हो। अगर हमारी pen drive ज़्यादा बड़ी होती तो वो बताता कि आप इतना यूज़ कर सकते हो, मीन ज़्यादा बढ़ा के आपको दिखाता। तो एक तरीके से ये अटैचेबल मीन्स डिटैचेबल आप uh, जो ram है इसका यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। मीन्स आपकी जो pen drive है जब आप चाहे pen drive का यूज़ करें और जब चाहे तो इसको आप एज ए ram भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये थ्री सेवन ज़ीरो नाइन लिखा हुआ है, मैं इसको कम ज़्यादा भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैं इसको टू कर देता हूँ, चलिए टू, ठीक है। और टू करने मतलब इतनी डिवाइस हमारी यूज़ होगी एज ए ram. लेकिन यहाँ पर ध्यान ये देना है कि देखिए जो बचा हुआ स्पेस है उस बचे हुए स्पेस को हम लोग यूज़ कर पाएंगे अपनी फाइल स्टोर करने के लिए, लेकिन उससे ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो चलिए अप्लाई पर क्लिक करते हैं।
ये ready boost is configuring your cache ऐसे मैसेज आ रहा है, इसको करने दीजिए अभी। और इसके बाद अभी आप देखिएगा, अब इसके बाद हम ओके पर क्लिक कर देते हैं। तो ओके पर क्लिक करने के बाद अब आप देखेंगे कि जब मैं इस एच ड्राइव पर जाऊंगा तो एच ड्राइव में देखिए यहाँ पर मेरे पास पहले से ये लॉस्ट ड्राइव और लॉस्ट डी I R F E temp और सी एस आर आर एक वर्ड की फाइल थी। अभी इसने हमें दिखा दिया रेडी बूस्ट। रेडी बूस्ट का ये इसने आइकन दे दिया है, मतलब हमारी ये जो pen drive है ये फुल्ली रेडी है इस वक्त एज ए रैम यूज़ होने के लिए। अब हमारे कंप्यूटर की जितनी भी रैम इसके अंदर लगी हुई थी, जैसे इसमें फोर जी बी लगी हुई है, तो अभी ये प्लस टू जी बी बढ़ा करके मतलब काम करेगा। जब जो भी सॉफ्टवेयर हमारे इस पर नहीं खुल रहे थे पहले चार जी बी होने की वजह से, मतलब किसी को फाइव जी बी चाहिए, किसी को सिक्स जी बी चाहिए, तो वो सॉफ्टवेयर भी इसमें ईजिली खुलने लगेंगे और बिना किसी प्रॉब्लम के। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपनी कंप्यूटर की रैम को बढ़ा सकते हैं।